हेलो एवरीवन, मैं हूं Akash Padhiyar और आज हम डिस्कस करने वाले हैं how to install VS Code editor in our local computer. तो वैसे तो देखिए आप लोग अगर प्रोग्रामर हो तो आपको पता ही होगा VS Code क्या काम करता है, लेकिन अब मान लीजिए आप बिगिनर डेवलपर हो या फिर आप एक कोडर बनना चाहते हो या प्रोग्रामिंग फील्ड में आप नया एंटर कर रहे हो, तो देखिए काफ़ी सारे मार्केट में एडिटर है, जैसे कि नोटपैड है, नोटपैड प्लस प्लस है, सबलाइम है। लेकिन आजकल ज़्यादातर जो डेवलपर्स है जो VS Code prefer करते हैं। तो अगर आप एक बिगिनर तो देखिए ये आपके लिए वीडियो है जहां पे हम देखेंगे VS Code कैसे डाउनलोड करना है, कौन-कौन से एक्सटेंशन है, क्या बेनिफिट है VS Code का, वो कंप्लीट हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं गूगल क्रोम या फिर फायरफॉक्स ओपन कर लीजिए। यहाँ पे हम सर्च करेंगे VS Code download. तो VS Code एक एडिटर है जो माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप किया है। यहाँ पे आपको ये जो एडिटर है वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, आपको कुछ पे नहीं करना है। तो देखिए ये VS Code editor जो है यहाँ से हम विंडोज़ और हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए डाउनलोड कर सकते हो। तो अभी तो मैं विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं विंडोज़ को यहाँ पे सेलेक्ट करने वाला हूँ। और VS Code आपको मतलब दो ऑप्शन से मिलता है, एक मिलता है VS Code stable और दूसरा अगर आपको दो, मतलब कई बार मान लीजिए कि आपको दो VS Code में काम करना है तो एक और ऑप्शन है VS Code Insider. मान लीजिए कई बार ऐसा भी हो सकता है कि एक VS Code open नहीं हो रहा है प्रॉपर, तो आप VS Code Insider ये सिर्फ विंडोज़ के लिए अवेलेबल है, आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन मैं दोनों को डाउनलोड कर ले रहा हूँ, ठीक है। वैसे तो आपको एक ही ज़रूरत है, VS Code ले लेते हो तो ठीक है, अगर आप दो VS Code चाहिए तो आप इनसाइडर भी यूज़ कर सकते हो जिसमें आपको एडवांस में अपडेट्स मिलेंगे, नए नए अपडेट्स जो आने वाले। तो देखिए VS Code editor मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया है, इसको मुझे क्या करना है, इंस्टॉल करना है। और ये एक चीज़ यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाता है, VS Code या विजुअल स्टूडियो। विजुअल स्टूडियो जो है वो एक IDE है जो डॉट नेट के लिए काम आता है, हमको यूज़ करना है विजुअल स्टूडियो कोड। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसको मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ। इंस्टॉलेशन स्टेप तो बहुत ईजी है, just click on the next, next and next. यहाँ पे एक चीज़ याद रखना, जो ऑप्शन मिल रहा है आपको open with code, open with code, ये आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। इससे बेनिफिट क्या होगा कि जब भी आप राइट क्लिक करते हो तो वहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसके थ्रू आप फोल्डर को ओपन कर सकते हो डायरेक्टली। तो यहाँ पे इसको मैं नेक्स्ट कर देता हूँ and install and we have to wait, right. तो ये जब तक रेडी हो जाता है तब तक हम हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है VS Code की, वहाँ पे हम चले जाते हैं। देखिए VS Code use करने का एक मेन बेनिफिट ये है, इसमें काफ़ी सारे एक्सटेंशन मिलते हैं। अगर आप नोटपैड में काम करते हो या नोटपैड प्लस प्लस में काम करते हो तो आपको पता होगा वहाँ पे कोड हाईलाइट नहीं होता है, सिंटैक्स अच्छे से नहीं दिखते, कलर कॉम्बिनेशन नहीं आते, ऐसे काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन सच बोलूँ ना तो वहीं पे मज़ा है, वहाँ पे हमको एरर सॉल्व करना वो बहुत मतलब ट्रिकी है, लेकिन हाँ एक चैलेंज है, लेकिन वो मज़ा भी आता है। मैंने वहीं से स्टार्ट किया था नोटपैड से, लेकिन अभी तो हम नई जनरेशन में है तो ऑब्वियसली हमारे पास भी एडिटर ऐसा होना चाहिए जिससे हम टाइम बचा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे एक्सटेंशन है, जैसे मान लीजिए अगर आप नोड में काम करते हो, Angular, React, Flutter, Laravel, PHP, कोई भी लैंग्वेज हो, यहाँ पे सारे एक्सटेंशन मिल जाएंगे। तो आज मैं ये वीडियो में आपको ये भी दिखाने वाला हूँ कौन कौन से एक्सटेंशन जो बेसिक है और वो होने भी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे ये मेरा VS Code almost ready हो चुका है। Just click on the finish. जैसे हम फिनिश करेंगे, देखिए यहाँ पे मैं इसको कंट्रोल प्लस प्रेस कर रहा हूँ, जिसके थ्रू आपको थोड़ा जूमिंग हो रहा होगा, और इसको हम बंद कर देते हैं। देखिए VS Code में काम कैसे करना है वो भी हम ये वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये एक्सप्लोरर विंडो है, यहाँ पे सर्च का पैनल दिया हुआ है, यहाँ पे सोर्स कंट्रोल है, यहाँ पे रन एंड डिबग, लेकिन उसको अभी हमको नहीं देखना है, हमको देखना है एक्सटेंशन। तो यहाँ पे काफ़ी सारे एक्सटेंशन है, वो अभी हम एक्सप्लोर करेंगे। दूसरा है यहाँ पे टर्मिनल, मतलब थोड़ा मैंने जूम कर लिया, इस हिसाब से मेनू चेंज हो गया। मैं कंट्रोल माइनस प्रेस करता हूँ, just go to the terminal. यहाँ पे इसका एक और बेनिफिट है कि आपको एक टर्मिनल मिल जाता है। मान लीजिए अगर आपको एक कमांड लाइन लैंग्वेज जैसे कि नोड है, एंगुलर, रिएक्ट, उसमें आजकल आपको पता ही होगा Laravel, we have to write command, even Django, तो उसके लिए यहाँ पे टर्मिनल आपको मिल जाता है। ऊपर आप कोडिंग कीजिए, नीचे आपको रन करना है और लेफ्ट हैंड साइड में आप पूरा एक्सप्लोर कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा मैं गो थ्रू करवा लेता हूँ ये एडिटर के। तो सबसे पहले हमको जाना है फाइल में, ओपन फोल्डर करना है। आप कोई भी ड्राइव पसंद कर लीजिए, जैसे कि डी ड्राइव। यहाँ पे हम एक नया फोल्डर बनाएंगे, राइट क्लिक न्यू फोल्डर, और इसका नाम दे देंगे डेमो। देखिए फोल्डर के नाम में कभी स्पेस नहीं देना है, मुझे यहाँ पे डेमो को सिलेक्ट करना है। तो आपको जब भी काम करना है तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, एक फोल्डर बनाना पड़ेगा और वो फोल्डर को आपको यहाँ पे ओपन करना है। मान लीजिए अभी हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं HTML, तो demo dot H T M L, यहाँ पे मेरी फाइल बन गई और यहाँ पे हम काम कर सकते हैं। सो, यहाँ पे देखिए आपको HTML लिखना है तो हम पूरा जो कोड है वो लिखेंगे और थोड़ा इसको मैं कंट्रोल माउस का जो ट्रैक है उसको जूम कर सकता हूँ, लेकिन अभी वो सेटिंग्स करना पड़ेगा। सो कंट्रोल प्लस इसको हम यहाँ पे ले जाते हैं। तो देखिए HTML then body then देखिए ऑटोमेटिक क्लोज भी कर रहा है, मतलब ऐसे काफ़ी सारे फीचर्स हैं। और यहाँ पे हम लिखेंगे H1। आप बोलोगे ऐसा क्यों लिख रहे हो, देखिए अभी इसको रन करना है तो हमारे पास देखिए कोई ऑप्शन नहीं है। हम ऐसे भी एक्सटेंशन डाल सकते हैं जिससे हमारा काम ईजी हो जाता है। तो अगर मुझे इसको रन करना है तो देखिए राइट क्लिक करके रिवील इन फाइल एक्सप्लोरर, जहाँ पे मेरी फाइल पड़ी है, और उसको डबल क्लिक करके मान लीजिए मैं अभी माइक्रोसॉफ्ट एज में रन कर रहा हूँ, जस्ट वंस, देखिए आ गया। लेकिन मुझे ऐसा नहीं करना है तो हमारे पास काफ़ी सारे एक्सटेंशन है, मैं अभी वो थोड़ा दिखाता हूँ और वो सब जाने दीजिए। अगर आप HTML में काम करते हो, बॉयलर प्लेट जिसको हम बोलते हैं, just use the exclamation mark, press enter, code आ गया। तो ऐसे भी एक फीचर्स यहाँ पे आपको मिलता है। दूसरा फीचर, जैसे आप कोई टर्मिनल में काम करना चाहते हो, मल्टीपल टर्मिनल आपको मिलता है। जैसे कमांड प्रॉम्प्ट चाहिए तो एक कमांड प्रॉम्प्ट, दो कमांड प्रॉम्प्ट, तीन चार कमांड प्रॉम्प्ट बना लीजिए, वहाँ पे भी आप काम कर सकते हो। सेकंड, अगर आपको थोड़ा स्क्रॉल ऊपर नीचे करना है तो ये भी ऑप्शन यहाँ पे मिला हुआ है। और यहाँ पे अभी हम फाइनली जाते हैं एक्सटेंशन में। देखिए मैं तो बहुत सारे एक्सटेंशन यूज़ करता हूँ, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं है, फ्रेश इंस्टॉल किया है मैंने। तो मेरा फेवरेट एक एक्सटेंशन जिसका नाम है मटेरियल आइकन।
तो ये एक्सटेंशन बहुत कमाल का काम करता है, बहुत सारी फाइल्स है, तो कई बार डिफिकल्ट हो जाता है कि कौन सा एक्सटेंशन, कौन सा फाइल कौन सा एक्सटेंशन से चल रहा है। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, जस्ट इंस्टॉल दिस एक्सटेंशन। तो ये एक्सटेंशन आपको क्या बेनिफिट देगा, देखो ऊपर से आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा मटेरियल आइकन थीम। तो यहाँ पे देखिए ये जो फोल्डर है उसका फाइल का कलर चेंज हो गया। अगर मैं फोल्डर बनाता हूँ उसका भी कलर दिख रहा है, तो ये उसका एक बेनिफिट है। अगर आप एच टी एम एल में काम करते हो तो लाइव सर्वर करके एक एक्सटेंशन है जिससे आपको प्रोग्राम को रन करने में बहुत आसानी हो जाएगी। जैसे अभी आपने देखा एच टी एम एल में मुझे कैसे रन करना पड़ा था, तो अभी हमको क्या बेनिफिट है, राइट क्लिक कीजिए, ओपन विथ लाइव सर्वर। तो ये जो एक्सटेंशन है वो अपने आप सर्वर को स्टार्ट कर देगा और ब्राउज़र में आपको आउटपुट दिखाएगा। देखिए अभी फ़िलहाल कुछ लिखा नहीं है मैंने, तो यहाँ पर लिख दूंगा मैं एच वन हेलो, राइट। अगर आपको डमी कंटेंट चाहिए तो लॉरेम लिखिए, पूरी कंटेंट की लाइन आ जाएगी। ये भी एक बेनिफिट है। सेकेंड एक्सटेंशन में और भी एक्सप्लोर कर सकते हो। देखिए काफ़ी सारे एक्सटेंशन है बेस्ड ऑन योर रिक्वायरमेंट। जैसे अगर आपको कोई अच्छी सी थीम चाहिए तो आप थीम भी सिलेक्ट कर सकते हो, गिटहब थीम। जैसे आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर कॉम्बिनेशन चाहिए तो यहाँ पे ये भी अवेलेबल है। मटेरियल आइकन हमने देखा। और अगर आपको कोई ऑटो कंप्लीट कोड चाहिए, मैं सजेस्ट तो नहीं करता हूँ, लेकिन आजकल थोड़ा काम फास्ट भी होना चाहिए, तो टैब नाइन करके भी एक एक्सटेंशन है, वो आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपको एच टी एम एल में थोड़ा कोड इंटेलिजेंट चाहिए तो उसके भी एक्सटेंशन है। तो ऐसे काफ़ी सारे एक्सटेंशन है हर एक प्रोग्रामिंग के लिए जो किसी ना किसी डेवलपर ने बनाया है। तो ये सब कुछ आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हो और उसका आप बेनिफिट भी ले सकते हो। तो ये एक एडिटर है जिसमें आप काफ़ी सारी चीज़ को एक्सप्लोर कर सकते हो अच्छे से और अपना जो डेवलपमेंट काम का जो टाइम है वो यहाँ पे आप बचा सकते हो। और हाँ, इसमें आपको अगर आपके सारे सेटिंग्स को सिंक करना है तो देखिए यहाँ पे बैकअप एंड सिंक का ऑप्शन है, जहाँ पे आप अपना जीमेल या गिटहब लॉगिन कर लीजिए, तो ये सारे सेटिंग्स क्या हो जाएंगे, सेव हो जाएंगे। और थीम वगैरह जो अगर कुछ चेंज करना है तो प्रेफरेंस में जाइए, थीम में जाइए, कलर थीम, देखिए यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कलर भी यहाँ पे अवेलेबल है। लेकिन मैं तो यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट कलर आता है उसी को मैं सिलेक्ट करने वाला हूँ, राइट। तो ये वीडियो में देखा हमने थोड़ा सा quick overview how to use this VS Code. अगर आपको दूसरा VS Code भी इंस्टॉल करना है, पैरेलल साथ में चलाना है, तो आप उसको भी इंस्टॉल कर सकते हो। Just click on the next, next, next and next. ये ऑप्शनल है, आपको करने की जरूरत नहीं है। लेकिन मान लीजिए कई बार क्या होता है, ये मल्टीपल प्रोजेक्ट्स में काम करते हैं तो ये थोड़ा बेनिफिट हो जाता है यहाँ पे मल्टीपल, मतलब दो VS Code को हम यूज़ करके, राइट। और एक्सटेंशन को भी मैनेज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई एक्सटेंशन मुझे फ़िलहाल नहीं चाहिए, मुझे एकदम ब्लैंक VS Code चाहिए, तो यू कैन यूज़ दिस. तो ये दोनों ऑप्शन है जो आप एक्सप्लोर कर सकते हो और उसका आप यूज़ कर सकते हो, राइट। तो ये वीडियो में हमने देखा how to install VS Code और उसमें basic introduction, basic quick tour हमने देखा कैसे उसको यूज़ करना है। So thank you so much for watching this video. See you next time.